मित्रों की हालचाल सब चंगा है ना। Realme का Narzo 30 Pro India में लॉन्च हो चुका है। लॉन्च होने से पहले मैंने आपसे पूछा था यार कि आप किस फोन के साथ कंपैरिजन वीडियो चाहते हैं। बहुत सारे लोगों ने कहा कि यार नहीं, Realme के X7 के साथ कंपैरिजन वीडियो बन जाए। लॉन्च होने के बाद भी सेम क्वेश्चन था। तो यार जब आप लोगों ने कहा है तो आज का वीडियो सभी लोगों के लिए है जो लोग कंफ्यूज हैं Realme के Narzo 30 Pro को लेकर और साथ में Realme के X7 को लेकर। सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं, इन दोनों ही फोन में जो आपको प्रोसेसर मिल रहा है ना, वो है 5G वाला प्रोसेसर, डायमेंसिटी का 800U। एक बड़ी अच्छी बात मैंने नोट करी, जो Realme का Narzo 30 Pro है ना, यहां पर 5G के 5 बैंड मिलते हैं और जो Realme का X7 है यहां पर आपको 5G के 4 बैंड मिलते हैं। मतलब इस बार बैंड में बढ़ोतरी हो गई है। और जब भी मैंने अंतुतु बेंचमार्क स्कोर देखा तो यार एक तरफ आप देखिए मैंने रखा है Realme का 7 Pro जो कुछ महीने पहले इंडिया में लॉन्च हुआ है, जहां पर आपको स्नैपड्रैगन का 730G मिल जाता है। लेकिन जो Realme का Narzo 30 Pro है और साथ में जो Realme का X7 है, यहां पर जो स्कोर है ना वो है 3,40,000 के आसपास। मतलब जो स्कोर के मामले में बहुत अच्छा है। और आजकल ट्रेंड में है यार, एक बार वो जो थ्रोटलिंग होती है ना उसके बारे में भी बता दो तो यार थ्रोटलिंग टेस्ट भी मैंने किया है, यहां पर भी यार 19-20 का अंतर है, बहुत बड़ा अंतर है नहीं। लेकिन देखने के बाद ये लग रहा है यार थ्रोटलिंग में जो सबसे कम थ्रोटलिंग हुई है ना वो है Realme के 7 Pro में। उसके बाद आता है Realme का Narzo 30 Pro और फिर कहीं आता है Realme का X7। लेकिन यार जब भी मैंने गेम खेला ना, अब इंडिया में पबजी तो है नहीं, जितने भी गेम है मैंने टेस्ट करा, किसी भी फोन में गेमिंग के टाइम कोई भी फ्रेम ड्रॉप नहीं होता है। और जब भी मैंने वीडियो रेंडर टेस्ट करा तो भैया एक जीबी की फाइल थी, लेकिन बहुत बड़ा वाला अंतर है नहीं कि यार आप ये कहेंगे कि नहीं यार बहुत देर लग गई है। हाँ, परफॉर्मेंस के बारे में मैं इतना कहूंगा, यदि आपको 5G वाला फोन लेना है तो आप चाहे Realme के Narzo 30 Pro में जाइए, चाहे Realme के X7 में जाइए, इन दोनों ही फोन में आपको जो परफॉर्मेंस मिलेगी वो बहुत ज्यादा लल्लन टॉप मिलेगी। दोनों ही फोन बहुत ही कॉम्पैक्ट हैं और मेरे हिसाब से Realme के तीन फोन, यदि आपको वन हैंड वाले फोन लेना है ना तो आप उसमें जा सकते हैं। एक है Realme का ये वाला फोन जो है 7 Pro, दूसरा है Realme का ये वाला फोन जो Realme का X7 है, और जो तीसरा फोन है ना वो है Realme का Narzo 30 Pro। भाई स्लिम फोन है, अच्छे वाले फोन है। और जो Realme का X7 है ना, इस फोन का जो वेट है वो है केवल और केवल 176 ग्राम। और साइड में जो कर्व है ये भी काफी पतले हैं। हाँ, जो Realme का Narzo 30 Pro है ना, ये थोड़ा सा मोटा है। और पीछे की तरफ बहुत सारे लोग कहते थे यार फिंगरप्रिंट आ जाता है, तो भैया पीछे की तरफ मेरे हिसाब से फिंगरप्रिंट इस बार नहीं छप रहा है। डिजाइन के हिसाब से दोनों फोन बहुत अच्छे हैं। हाँ, जो कैमरा बम्प है ना वो दोनों ही फोन में थोड़ा सा निकला हुआ है। और मेरे हिसाब से जब भी आप फोन बाय करिएगा ना बैक कवर जरूर लगवा लीजिएगा। यदि हम बात करते हैं डिस्प्ले की, तो यार यहां पर कहीं ना कहीं Realme वालों ने गेम खेला है। जो Realme का X7 है ना, यहां पर आपको मिल जाती है एमोलेड डिस्प्ले, और जो डिस्प्ले का साइज है ना ये है 6.4 इंच का, और यहां पर जो मैक्सिमम ब्राइटनेस है ना वो है 600 निट्स की, और जो पंच होल का साइज है ना ये Realme के Narzo 30 Pro से छोटा है। और यार गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोडक्शन आपको दोनों ही फोन में मिल जाती है। लेकिन जो Realme का Narzo 30 Pro है ना, यदि आपको फुल एच डी प्लस वाले डिस्प्ले में जाना है 120 हर्ट्ज वाले में, तो आप जा सकते हैं। और रिफ्रेश रेट के दो ऑप्शन है, एक है 60 हर्ट्ज का, दूसरा है 120 हर्ट्ज का। और जो एमोलेड डिस्प्ले होते हैं ना, यहां पर जो कलर होते हैं वो थोड़े से ज्यादा निखर के आते हैं। और जब भी मैंने वीडियो प्ले किया है दोनों ही फोन में अच्छे से मुझे दिखा है। हाँ, एमोलेड डिस्प्ले का अपना प्लस पॉइंट है। और जो एमोलेड डिस्प्ले होती है ना, यहां पर जो बैटरी होती है वो थोड़ी सी ज्यादा चलती है। और जो Realme का X7 है ना, यहां पर आपको बैटरी मिलती है 4310 mAh की, और साथ में 50 वॉट का चार्जर मिलता है। टेस्ट के दौरान इस फोन की जो बैटरी है वो एक दिन सरवाइव कर पाई, लेकिन इस फोन को जो चार्ज करने में समय लग रहा है वो काफी कम लगता है। मेरे हिसाब से 50 मिनट के आसपास ये फोन आपका फुल टू चार्ज हो जाएगा, बहुत ही जल्दी चार्ज होता है। और जो Realme का Narzo 30 Pro है ना, यहां पर आपको 5000 mAh की बैटरी मिल रही है, और उसके साथ साथ जो चार्जर है वो है 30 वॉट का, और इस फोन को चार्ज होने में 65 मिनट के आसपास आपको लगेगा। तो मेरे हिसाब से यदि आपको टाइम की प्रॉब्लम है नहीं तो आप किसी भी फोन की तरफ जा सकते हैं। दोनों फोन की बैटरी आपको बिल्कुल भी मायूस नहीं करेगी। दोनों ही फोन में आपको वाइड वाइड L1 का भी सपोर्ट मिलता है, मतलब आप HD वाली चीजें देख सकते हैं। और जिन लोगों को यार गूगल कैमरा इंस्टॉल करना है ना, तो यार आपको दोनों ही फोन में कैमरा टू API का फीचर मिलता है। उसके साथ साथ जो Realme का X7 है ना, यहां पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिलता है। और जो Realme का Narzo 30 Pro है ना, यहां पर आपको साइड माउंटेड वाला फिंगरप्रिंट मिलता है। बहुत फास्ट है, बहुत एक्यूरेट है। मैं इतना जरूर कहूंगा जो यार ये फिजिकल बटन वाला फिंगरप्रिंट होता है ना, ये थोड़ा सा ज्यादा फास्ट होता है एमोलेड डिस्प्ले वाले फिंगरप्रिंट से, मतलब इन डिस्प्ले वाले फिंगरप्रिंट से। आप मेरी बात से सहमत है कि नहीं सहमत, या आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। अब जिन लोगों को यार म्यूजिक का आनंद लेना है ना, तो भैया आपको Realme के Narzo 30 Pro में ना डॉल्बी एटमॉस का फीचर मिलता है। दोनों ही फोन का जो लाउड स्पीकर है वो काफी लाउड है, काफी क्लीन है, आवाज आपको अच्छे से आ जाती है। और यार ये जो अभी Realme का बड एयर 2 आया है ना, इससे मैंने इन दोनों फोन को कनेक्ट करके सुना, भाई काफी अच्छी आवाज आती है। अब बात कर लेते हैं सॉफ्टवेयर की। सॉफ्टवेयर के मामले में दोनों ही फोन में आपको सेम यूआई देखने को मिलता है। और Realme का जो यूआई है ना, ये मुझे लग रहा है काफी अच्छा वाला काम कर रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को यार MIUI जो आपको Xiaomi के फोन में मिलता है उससे प्रॉब्लम हो चुकी है। कभी ना कभी ऐड दिख जाते हैं, कभी ना कभी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है। यहां पर आपको अभी एंड्रॉयड 10 मिलता है, लेकिन आगे आने वाले टाइम में ना जो Realme का 2.0 है ना वो आपको मिल जाएगा और उसके बाद जो सॉफ्टवेयर का एक्सपीरियंस होगा ना वो बहुत अच्छा हो जाएगा। जिन लोगों को ये वाला गड्ढा चाहिए ना जहां पर आप हेडफोन जैक लगा सकते हैं, तो भैया वो गड्ढा आपको मिलता है Realme के Narzo 30 Pro में। और साथ में जो यार डेडिकेटेड माइक्रो SD कार्ड का फीचर है वो भी आपको मिल जाता है। मतलब आप अलग से मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं, दो 4G वाले सिम कार्ड भी डाल सकते हैं। और यार मेरे हिसाब से कोई भी प्रॉब्लम है नहीं। बहुत सारे लोग नाखुश थे कि यार ये वाला जो फोन है ना Realme का X7, यहाँ पर ये गड्ढा नहीं दिया गया, मेमोरी कार्ड का स्लॉट नहीं दिया गया। चलिए मित्रों अब बात करते हैं कैमरे की। दोनों ही फोन में पीछे की तरफ आपको ट्रिपल कैमरा मिलता है और कैमरे का जो डिजाइन है वो थोड़ा सा अलग है। जो Realme का X7 है यहां पर आपको चौसठ मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है, एक है 8 मेगापिक्सल का और दूसरा है 2 मेगापिक्सल का, और साथ में आगे की तरफ 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। और जो Realme का Narzo 30 Pro है यहां पर आपको पीछे की तरफ 48 मेगापिक्सल का, 8 मेगापिक्सल का, 2 मेगापिक्सल का, 16 मेगापिक्सल का थोबड़े की फोटो लेने के लिए सेल्फी कैमरा यहां पर भी मिलता है। यदि कंपनी आपको नहीं बताती कौन सा सेंसर है तो आप मान लीजिए सैमसंग का ही सेंसर मिलता है। अब मैं आपको फोटो दिखा देता हूं। सबसे पहले आप Realme के Narzo 30 Pro की फोटो देखिए। यदि आप सिंगल फोटो देखेंगे ना तो आपको ऐसा लगेगा फोटो काफी क्लीन है, काफी अच्छी है, काफी वाइब्रेंट वाले कलर आपको मिल जाते हैं, डिटेल की भी कहीं कमी है नहीं, और जो डायनेमिक रेंज है ये भी काफी कमाल का है। लेकिन जस्ट बगल में अब मैं फोटो लगा देता हूं Realme के X7 की, तो भैया कहीं ना कहीं जो Realme के X7 में आपको कलर मिल रहे हैं वो है वार्म टोन वाले। यदि आपको ब्राइट कलर वाली फोटो पसंद है तो आप जा सकते हैं Realme के X7 में। यहां पर आपको जो चौसठ मेगापिक्सल मिल रहा है ना ये काफी अच्छा है। आप बाइक का कलर देखिए, ब्लैक आपको और भी ज्यादा ब्लैक दिख रहा है। ये तो यार आपकी पसंद होना चाहिए। मेरे हिसाब से जो Realme का X7 है इसका जो कैमरा है वो काफी अच्छा है। नाइट फोटो में भी Realme का X7 काफी कमाल का काम करा है, डिटेल बहुत अच्छी मिल जा रही है। और जो सेल्फी कैमरा है ना वो भी मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है Realme के X7 में अच्छा मिल रहा है। हाँ मैं इतना जरूर कहूंगा, जब सॉफ्टवेयर का अपडेट आएगा ना तो जो कैमरा है वो दोनों फोन का और भी निखर के आ जाएगा। यदि आपको अच्छा कैमरे वाला फोन लेना है तो मेरे हिसाब से Realme का X7 बहुत अच्छा वाला डिवाइस है। अब बात कर लेते हैं मेन मुद्दे की कि यार कौन सी फोन की तरफ जाना चाहिए। यदि आपने कसम खा ली है नहीं आपको लगाने हैं केवल और केवल सत्रह हजार रुपए और कहीं आपके थोड़े से और पैसे बच जाएं फ्लिपकार्ट की तरफ से और Realme के डिवाइस जहां पर भी मिलते हैं तो और अच्छा हो जाएगा, तो आप जा सकते हैं Realme के फोन में। भैया ये वाला डिवाइस धोखे से आ गया था, इस वाले डिवाइस में आप जा सकते हैं जो Realme का 30 Pro है। जो पहले डिवाइस मेरे हाथ पे आया था ना, वो है Realme का 7 Pro। बहुत अच्छा वाला डिवाइस है। यहाँ पर जो कैमरा मिल रहा है ना, ये भी काफ़ी कमाल का है मेरे हिसाब से। मैं आपको इतना कहूँगा, यदि आपको 4G वाला डिवाइस लेना है तो आप इस फोन में जा सकते हैं। और उसके साथ साथ Realme के Narzo 30 Pro में ना आपको नीचे वाला गड्ढा भी मिल जाता है, मतलब हेडफोन वाला जैक भी मिलता है। यहाँ पर आपको 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट भी मिलता है, बड़ी वाली बैटरी मिल जाती है, जो कैमरा है वो डिसेंट है। आपका बजट यदि आपको अलाउ कर देना तो मेरे हिसाब से जो एमोलेड डिस्प्ले वाला फोन है बहुत अच्छा है Realme का X7। यहां पर आपको कैमरा कमाल का मिलता है, 50 वॉट की आपको चार्जिंग भी मिल जाती है, 5G वाले सिम कार्ड भी डाल सकते हैं। हाँ, यहां पर आपको प्रॉब्लम थोड़ी सी लगेगी, वो जो हेडफोन वाला जैक है, और साथ में आपको मेमोरी कार्ड का स्लॉट भी नहीं मिलता है। अब आपको सोचना पड़ेगा आपको कितना पैसा लगाना है। आज के लिए मैं इतना ही कहूंगा, यदि आपका बजट आपको कहे नहीं आप पैसे लगा सकते हैं तो Realme का X7 काफी शानदार फोन है अंडर 20K। अब आप बताइए, क्या आप मेरी बात से सहमत हैं? और अभी भी आपके दिमाग में कोई डाउट हो, कुछ भी आप पूछना चाहते हो ना, तो भाई आप नीचे कमेंट करके पूछ लीजिएगा। और वो जो मेरा ट्विटर पेज है यहां पर भी जाइएगा, क्योंकि ट्विटर पेज में मैं आपको पक्का रिप्लाई करूंगा। और बस जाते जाते यही कहूंगा, खुश रहिए, बिंदास रहिए, चमचमाते रहिए, हंसते रहिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जस्ट बगल में आपको एक बेल बटन मिलेगी, इसे प्रेस कर दोगे ना तो बड़ा अच्छा हो जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।